हेलो दोस्तों, welcome to Seed IT Solution YouTube channel. और आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपको दुनिया की one of the best university Harvard की तरफ से मिलने वाले प्रीमियम फ्री में कोर्सेज के बारे में बताने वाला हूं, जिसे कंप्लीट करने पे आप इस यूनिवर्सिटी का बिल्कुल फ्री पे certificate भी पा पाओगे। अगर आपको दोस्तों प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखना है, सीख सीखना चाहते हो, आप python सीखना चाहते हो, या फिर front end Development में आप H T M L, C S S, Bootstrap या फिर JavaScript सीखना चाह रहे हो, बैक एंड में आप Flask, Django या फिर मशीन लर्निंग, Artificial intelligence, इस तरह की टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हो, game development में अगर आप इंटरेस्ट रखते हो, तो इन सारे कोर्सेज को आप बिल्कुल फ्री पे एक्सेस कर सकते हो। प्रीमियम कोर्सेज को कंप्लीट करके फ्री पे certificate पा सकते हो। लेकिन यहाँ पे दोस्तों सिर्फ आपको कोर्स को कंप्लीट करने पे certificate नहीं मिलता है, बल्कि आपको यहाँ पे पहले तो कोर्स को कंप्लीट करना होता है, इसके बाद आपको कुछ टास्क दिए जाते हैं, कुछ प्रोजेक्ट्स आपको बनाने होते हैं, उसके बाद ही आप यहाँ पे certificate को पा पाओगे। तो ये सारा certificate आपके लिए काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएबल हो सकता है, क्योंकि आप यहाँ पे पूरा कंप्लीट नॉलेज ले रहे हो, फिर आपको यहाँ पे certificate मिल रहा है, तो आपके लिए ये काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएबल हो सकता है। जब आप इंटरव्यू में बैठोगे तो इस certificate का यूज़ कर सकते हो। साथ में क्योंकि आपको नॉलेज आ गया है तो आप इसका आंसर भी इंटरव्यू को दे सकते हो। साथ में आज की वीडियो में आपको मैं DSA के एक वेबिनार के बारे में बताने वाला हूं, जो कि बिल्कुल फ्री पे आप अटेंड कर सकते हो, जिसमें आपको यह बताया जाएगा कि इंटरव्यू के दौरान DSA में क्या-क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्या-क्या इसके अच्छे रिसोर्सेज अवेलेबल हैं और DSA का आपको किस तरीके से अच्छे से प्रिपेयर करना है, इसके बारे में आगे हम अच्छे से डिटेल में बात करने वाले हैं। तो वीडियो में जरूर लास्ट तक बने रहिएगा दोस्तों। और अगर आपको फ्री कोर्सेज, इंटर्नशिप और पार्ट टाइम जॉब से रिलेटेड वीडियो पसंद है तो हमारे चैनल से जरूर जुड़िएगा, जिसके लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना है। साथ ही में हमारे टेलीग्राम चैनल और इंस्टाग्राम चैनल को भी जरूर ज्वाइन करिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो अब हम पहले बात करते हैं DSA के इस वेबिनार के बारे में। यहाँ पे दोस्तों इसके लिए आपको आना होगा स्केलर के प्लेटफॉर्म पे। इस प्लेटफॉर्म पे दोस्तों समय समय पे कई सारे मास्टर क्लास होते रहते हैं। अगर आप प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी को क्रैक करना चाहते हो तो उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन यहाँ पे इंडस्ट्री के एक्सपर्ट आपको आके देते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, जिसे आप फ्री पे ज्वाइन कर सकते हैं। तो पर्टिकुलर इस पर्टिकुलर वेबिनार की बात कर लें तो इसका जो टाइटल है वो है दोस्तों must know DSA dynamic programming to crack coding interview. तो यहाँ पे दोस्तों जो उत्कर्ष गुप्ता जो एक्स गूगलर रह चुके हैं, ये आपको ये वेबिनार 20 मई को देने वाले हैं, जो कि शाम को 8 बजे से लेकर 11 बजे के बीच में होने वाला है। 3 घंटे के इस वेबिनार में आप ये सीख पाओगे DSA के इंपॉर्टेंस के बारे में और कौन-कौन सा टॉपिक आपको ज़्यादा अच्छे से प्रिपेयर करना है, इसके बारे में आपको गाइडेंस मिलने वाला है। कैसे आप इस पर रजिस्टर करोगे, काफ़ी सिंपल सा प्रोसेस है। नीचे जब आओगे ना, यहाँ पे आपको साइन अप टू रजिस्टर का एक बटन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो आपके सामने यहाँ पे कुछ इस तरीके का फॉर्म आ जाएगा। यहाँ पे आपको अपने गूगल के अकाउंट से लॉगिन कर लेना है। जब आप यहाँ पे लॉगिन कर लोगे आपको वापस से रजिस्टर बटन पे क्लिक करना है, एक सिंपल सा फॉर्म आएगा, बेसिक्स आपका डिटेल है, इसे आपको फिल कर देना है। साथ में अगर आप एक स्टूडेंट हो और यहाँ पे थोड़ा बहुत अर्न करना चाहते हो, रिवार्ड्स पाना चाहते हो, तो आपको यहाँ पे एक रेफरल लिंक मिलता है। ये लिंक आपको यहाँ पे मिल जाएगा, जिसे आप अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हो अगर वो इस पर रजिस्टर्ड होते हैं, फ्री पे रजिस्टर्ड करना है उन्हें भी, तो आपको यहाँ पे कुछ रिवार्ड्स मिलेंगे। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं 20 रेफरल के आपको यहाँ पे कुछ 2000 के आसपास यहाँ पे अमाउंट मिलने वाला है। तो अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड हैं तो इसे बिल्कुल फ्री पे ज्वाइन कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं Harvard university की तरफ से जो कोर्सेज आपको बिल्कुल फ्री पे मिल रहे हैं उसके बारे में। तो यहाँ पे दोस्तों कई सारे कोर्सेज Harvard university की तरफ से लॉन्च किए गए हैं। जो पहला कोर्स है दोस्तों वो है सी एस फिफ्टी एक्स का। तो बेसिकली दोस्तों इस कोर्स के बारे में मैं आपको बता दूं कि इसमें जो भी आपका सॉफ्टवेयर Development होता है उसका बेसिक, हर टॉपिक का ज़्यादातर आपको बेसिक पढ़ाया गया है। जैसे कि कंप्यूटर साइंस का बेसिक बताया गया है, सी लैंग्वेज का, array, algorithm, memory management, data structure, Python, SQL, HTML, CSS, JavaScript, Flask, ethics. तो यहाँ पे आप सॉफ्टवेयर Development के लिए अगर इंटरेस्टेड हो तो उसका जो भी कोर होता है उसका आप यहाँ पे बेसिक पढ़ने वाले हो। जो दूसरा कोर्स है दोस्तों वो है Web Development को डेडिकेटेड हो। तो यहाँ पे दोस्तों आप वेब प्रोग्रामिंग के बारे में सीखने वाले हो, जिसमें आपको JavaScript सिखाया जाएगा और यहाँ पे आपको Django भी सिखाया जाएगा और साथ में जो भी आप प्रोजेक्ट बनाओगे उसे किस तरीके से गिट में डिप्लॉय किया जाता है, ये सारा चीज़ आपको इसमें सीखने का मौका मिलेगा। प्लस यहाँ पे आप टेस्टिंग टेक्निक भी सीखने वाले हो। जो हमारा कोर्स नंबर थ्री है जो कि इस यूनिवर्सिटी की तरफ से आपको ऑफर हो रहा है वो है दोस्तों C S fifty understanding technology. तो बेसिक अगर आप जानना चाहते हो, कंप्यूटर साइंस में कुछ भी नहीं जानते, एकदम बेसिक जानना चाहते हो तो इस कोर्स को कर सकते हो, जिसमें आपको हार्डवेयर के बारे में बताया गया है, इंटरनेट के बारे में बताया गया है, मल्टीमीडिया सिक्योरिटी, Web Development और प्रोग्रामिंग का बेसिक यहाँ पे आपको बताया गया है। जो नेक्स्ट कोर्स है दोस्तों वो है game development का। अगर आप game development के लिए इंटरेस्टेड हैं और इसका certificate भी पाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे नॉलेज भी ले सकते हैं और certificate भी ले सकते हैं। जो यहाँ पे एक और कोर्स, जो लास्ट कोर्स है आज का, जो इनके तरफ से ऑफर हो रहा है वो है दोस्तों आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस विद python. तो अगर आप एआई सीखना चाहते हो, साथ में certificate भी पाना चाहते हो तो इस कोर्स को आप कर सकते हैं। बात करें कोर्स को कैसे स्टार्ट करेंगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे अलग अलग वीक आपको दिख रहे हैं, अलग अलग वीक में आपको अलग अलग पढ़ाई करनी है। तो आपको जैसे वीक जीरो पे क्लिक करना है, जैसे ही आप क्लिक करोगे ना, अब आपके सामने यहाँ पे कुछ वीडियो लेक्चर्स आने लग जाएंगे। साथ में जब आप यहाँ पे थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आओगे तो आपको यहाँ पे और भी अलग अलग टॉपिक्स देखने के लिए मिलेंगे। आपको पूरे टॉपिक्स को कंप्लीट करना है। अब आप में से कई सारे दोस्तों को ये भी मैसेज आते हैं कि इसमें certificate नहीं मिलेगा, तो यहाँ पे मैं आपको ये प्रूफ भी दिखा देता हूँ। इन्होंने खुद बताया है कि आपको यहाँ पे फ्री पे certificate मिल सकता है, लेकिन आपको डायरेक्ट नहीं मिलेगा, उसके लिए आपको कुछ टास्क को कंप्लीट करना होगा। तो जैसे ही आप यहाँ पे नीचे आओगे ना, आपको यहाँ पे मिलेगा सी एस फिफ्टी certificate का एक ऑप्शन। आपको सी एस फिफ्टी certificate पे क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे अब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंफॉर्मेशन आने लग जाएगा और यहाँ पे आप जैसे देख सकते हैं you will be eligible for a free C S fifty certificate. तो यहाँ पे दोस्तों जो भी मैंने आपको कोर्सेज बताए सारे के सारे सी एस फिफ्टी की कैटेगरी के ही हैं, सब में आपको फ्री certificate मिल सकता है। लेकिन इसके लिए आपको करना क्या है, सेवेंटी परसेंट स्कोर करना होगा। यहाँ पे बीच बीच में कई सारे असाइनमेंट है, उसमें आपको सेवेंटी परसेंट स्कोर करना होगा। इसके अलावा कुछ लैब्स हैं उसे कंप्लीट करना होगा और फाइनल प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के बाद ही आपको यहाँ पे certificate मिलने वाला है, अदरवाइज आपको यहाँ पे certificate नहीं मिलेगा। तो ये certificate काफ़ी वैल्यूएबल भी है आपके लिए, क्योंकि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे आप चीज़ों को पहले पूरा कंप्लीट कर रहे हो तब आपको certificate मिल रहा है, तो अपने रिज्यूम पे मेंशन कर सकते हो, इंटरव्यू के दौरान आप इसका आंसर भी फिर दे पाओगे। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, दोस्तों के साथ इसे जरूर शेयर करना। Thank you.